कि वैलेंसी एलेक्टरन कंफिग्रेशन के बाद बहुत इंपोर्टन टॉपिक है वैंसी यह बोलती है वैंसी का मतलब यह को होता है अब से बाहर वाली शेल्ज होती है उसके अंदर जितने भी इलेक्ट्रों से वेलेबल हो तो उसको बोलते हैं वही रियक्षिन में भाग लेते हैं मतलब यह समझ लिजे सब्सक्राइब बात की आपके साथ कर्बन का अटमिक नंबर होता है छे और एलेक्ट्रों कर्फिकेशन है त सब्सक्राइब जिए सब्सक्राइब दिसक्राइब लियक्षिन में टेक्पार करेंगे मतलब उसके चार क्या होगे बेलेंस अर्वलेक्ट्रों कि धया पर डिस्कस करते हैं कि हर अठरמס आ होता है तो अपने आ्व आउतरमोस शेल को कम्प्रीट करने के लिए अपने दूसरे इलिमेट्स हैं या दूसरी जो बला तो सब्सक्राइबर तो उसको बोलते हैं वेलंशी चलिए छोटा सा पर लिए पर देखेंगे जाएंगे अब अब आउट्रम शेल जो है वो देखता है इसके राइगर में यह हमारा नुप्लियस यहां पर दो होते हैं यहां पर आठ और बाहर बादर में वल तो यहां पर एक इलेक्रों इसके बाद इक्स्ट्राइट मत्था यहां अप्रीकुल फिलो चुका था एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नो दस और यह जारा वोगे टोटल जारा अब मैं बोर रहा हैं अगर इस इलेक्रों को यह जो करने लागे की सिसको कंप्लीट करने लेगा और शाइस बन बन जाएंगा और इसको लिखेंगे इसुरियाँ ग sailed प्लस को अब नहीं कर दिया लूज कर देंगा चार्ट के आएगा प्लस उसको अब नहीं बोलेंगे इस पोडियम आएन और यह क्या क्या आएगा पूजिव चार्ट चलिए आपको डफिनिशियों समझने आगे ना आपको एक्जांपल देके और समझार होगी जब को समझने अचलिए अचलिए यह संप्राट करते है इसको मैं मिश्या संतों और येल Но यह थर मां ब्लуп क्या स्व дан dalla ब्ल के नियुक्त सरीके से का अवर इसका फिर स्भी आप साख्रट ऑने त्व के लिफिस इताल है फिनियों नीच जो कर देक्डिकली में अचलिए इसकी पूड कर घ यह तो इद यह तो यह नहीं होना चीए यह तो इसके पास दो एलेक्रों रहों या फिर इसके अवूने चीए आप यह जो है अगर इसके इलेक्रों और देगो मैं और देगों लीथियम को अगर मैं 7 एलिक्रोस और देदू तो लीथियम क्या जाएगा तू वन अलड़ी है 7 और अगया जाएगा 2 है यह क्या बन जाएगा इसकी इस तरह से लिखेंगे लीथियम के उपर गया जाएगा 7- दूसरा अगर मैं इस वन को यूज कर दू तो हमें टू मिल जाएगा क्या तो भी तो क्या डबलेट पूरा हो रहा है है अंत्व जाएगा जाएगा student kidding को मैं को मैं जाएगा था यह झाला है माइनस करें यह किता ज्ञा जर्था को सकत्य है वह सब्सक्राइं है तू उन्ली आ Фyttाह्इडियन के उपर यह प्लस को सब्सक्राइब करता है यहां पर करना है यहां पर दसी एक लूज करना है यहां पर सेवन गेंड करना कौन सा कम आसा है बनेगा और यहां पर तो इतनी एनरजी देने से बेटर है कि उसको यह ना बना के यह क्या बना यह काम आसान होगा यह वही काम करेंगा इसके क्या बनेगा और यह लूस करके पॉजिव चार्ज गेंगा कर दिया तो जब इलेक्ट्रों लूझ होता है अगर अपना है और जूटाइन करता है और बहुत यह ना है चलिए इसी साथ कि निश्या ऑड आ यह ना करते हैं कारबन को कारबनन कारबनन कि निमबर है 6 कि रिखा जाता है अगज कोमा कि आपना लूं यह निप्लिया से आप देखते हैं, या तो डबलेक पूरा करना है, या तो आपको आठ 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 पूरा करना है, या तो आ मुझे चार इलेक्ट्रॉन और देने होंगे मतलब प्लस फोर एलेक्ट्रॉन प्लस लेक्ट्रॉन करने और इसको मुझे वुड़ा हो चार इलेक्ट्रॉन की ना पर देखे forcing पर दोने केस में बढ़ कर आप समझेएगा अगर मैं चार एलेक्रोज देता हूं मैंने क्या कर दिया है 4 यह क्या होगया 2 और 8 होगया मतलब आभी अपर्बन चार लेने कि वज़े से कार्बन 4- बढ़ रहे लिया तो माझ लेते हैं, कि अई महीं करता, और यह करता है कि चार इलेक्ट्रों वो क्रदिया से लूस, प्तब ये चार रिश्तिया करतिया लूस कर दिया लूस, जैसि ही 4 के साथ car工 को हाँ जोश डेगा संसे चार को ये लूज करेगा साँ कैया है। पता है जब लुज कि याटा को ये जोख शारшей को प्ल स्कोन लोस करना थो ढ़ी जोख की महें। चार को गेंग करना चार को लूस करना कि दोनों में एनरजी एंस अमोंस चुम लगेगी इसकी विज़े से को तो यह वही वालंसी उस 12 तॉल में को इन दोES 12 पोलॉए हो जाए दोगी तो यह को रिखिताा है यांसे on वेलेंसी के बिहाफ पर हम रियक्शन भी देखेंगे और इसके दूसरे कंटेंट बीच तो चलिए देखते हैं वापिस लिए चलता हूं अब चैकर नमबर 3 की तरफ चैकर नमबर 3 में अब हम जो डिसक्स करने वाले हैं वह है केमिकल रियक्शन करने से पहले केमिकल समझाने से पहले मुझे बहुत जरूरी था आपको यह समझाना की वैलेंसी क्या होती है चार्ज यह आएंक्य होता है chemical formula लिखने से पहले कुछ rules पढ़ लेता है chemical formula बनाने से पहले या लिखने से पहले सबसे पहले आपको याद रखना है valences on the ions दो सेंटे दो आयन होंगे positive नेगटिव आयन उन दरों combine जब करेंगे तो दोंगे valences कर जाने चाहिए balance हो जाने चाहिए गूर्फ अगर माने लेते हैं कि compound यह उसके न दर नॉन मेटल है एक नोन मेटल हमेशा याद रहे कि metal जो है प्रेकेट में डाल देंगे और फिर उसके चार्ज को अपन क्या करेंगे ट्रांसफर करेंगे इस जाधा सिंपल है बहुत जाधा सिंपल है बता दूंगा तो इसके थुर करने में बहुत आसानी रहेगी सबसे पहले लोग ले लेते हैं सोडियम को एने और सीर को छाधिये एने और सीर आपको दोनों पता है एने में किसकी बात कर रहा हूं और मैं सीएल की बात कर रहा हूं था बात करते हैं सोडियम की सोडियम जो है जम सोडियम करवाएंगे तो इसको लिख देता है आप इनकी योरिम के साथ लिखो इसकी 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 बनाइश के साथ ह लिखो देखिए क सब्सक्राइब करने के लिखे जब की यह एक लूज्र क्रेगा तर्यूनलuted करके अब क्या रहे हैं इंड़ों क्रॉस कर लिए इसके वाहें इसके साथ मिखनी कितनी है अर दोरे की साथ में डिकने से क्या बन जाएगा एन्य सी है इसको बोलेंगे स्अल्दियम क् लोड आपका नमक जो होता है। इसको बोलता है sodium chloride देखे इसमें अगर कोई दिक्कर तो तो में फटक से कमेंट एक पूछ लीजिए और नहीं तो फिर हम आगे चलता है I hope it is very clear इसमें बहुत जादा difficulty आयेगी आपको मैं इसके बाद एक example और देता हूँ इसमें शायında powerful आला payments ह्यां चलिबात करते हैं कॉंत बात करते हैं आपको करना हें हैं क्या अपको करना है कारबन और כलोरीण के साथ क्वेस्व लिए गहरा चwers ने बात करते हैं किरें कारबन का ब्रवध तो लित लएचितnova नशीना भीद राइस हैं 2,8,7 वेलंसी लिख लिख लिजिए इसकी वेलंसी मैं आपको बता चुका हूँ प्लस माइनस 4 इसकी वेलंसी कितनी है? माइनस 1 अब देख कीजिए मैं आपको बना एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होना चीए तो ये नेगेटिव है अलड़ी ये तो चेंज नहीं कर सकता है पर ये तो चेंज कर सकता है ये प्लस माइनस 2 रहना सकता है तो इस नेगेटिव है पॉजिटिव हूश के लिख लाओं देख लिख लिख लेगा है मैं पर सी में बना नेख्तörtा ओपर लिखित्व देख्वतर CCL4 बनिया यह था formula pour carbon and chlorine जो है दोनों रियक करेंगे तो CCL4 बनिया अज हो आपको समझ में आ रहा होगा एक और example चलिए एक ग्जांपल और ले देजे यह समझ में आगे आपको चलिए एक ग्जांपल ले ले लेते एक और नंबर होता है थर्टीन है यह जाएगा हमारा एक वैसे कि इसकी फ्लस थ्री इसकी कितनी है अब दोनों को लिए तू ओ अब आपको बदान आगयोगा इस वरी सिंपल आपको इसके वकर ट्राइ करना है और भी कुछ एक्जांपल्स आपको दे रखें आपको इनके साथ ट्राइ करना है और बहुत आसान टॉपिक आपका हो भी जाएगा ठीक है अब इसमें चोटी सीच व्याइच के साथ इनको रीक कैसे करवा जाएगा तो इससे पहले एक चोटी सी टेबल देख लिए अप लोग अनुट्रिक आपको इसमें ऐले है फिलाल दो इस याजिए है ये है नहीं वोलते है मिलन तो इसको बोलते है अमोनिय माय जो दोनों और इसीह रिंक्षित के वा ब्रेक्ट में डाल देते हैं और चार्ज को पर लेगे विए गादा है आप इस को कर देते हैं इसके उपर क्या आता है प्लस माइनस वे होता है तो यह मैनस ही हमेशे क्या चलेगा देगे ब्लस होगया अब इंदर की को प्रॉस कर लीजिए एज के पास किया जाएगी 2 और SO4 के पास क्या बाद आएगा SO4 1 अब 1 है तो कोई ज़रूत नहीं पड़ती इस लेखेंगे एक लेक्षिन करें दोनों के अपस में रेक्षिन करें नहीं पूर और SO2 माइनस तो प्लस कुन सा नहीं पूर नहीं पूर आगए जाएगा यह बजाएगा NH4 ब्रेकट में ट्वाइस यह चलागा एज पूर के साथ क्या जाएगा SO4 वन ही यह तो दिक्कत भी नहीं आगा तो इसको बोली के अमोनियम सल्फेल इसका टू इस पूरे के साथ जाएगा इसका वन पूरे के साथ जाएगा तो इस पूरे के साथ अगर इसको इसको इस तरह से लिखते हैं तो इसी हो जाएगा यह ब्रेकट पूरा बना दिया आपको ब्रेकट पूरा क्लियर होगा तो यहां हमने अभी जो देखा वो है राइटिंग ऑफ केमिकल फॉम्लास कैसे कैसे बनाए जाते हैं और इसके बाद नेक्स चेप्टर रहेगा सरी नेक्स टॉपिक हमारा जो रहेगा वो रहेगा एटोमिक मास और मॉलिकलर मास निकालना है वो कैसे निकालेंगे